टीवी एक्ट्रस तुनीशा शर्मा सुसाइट केस में गिरफतार सीजान खान को जमानत मिलने के बाद आज ठाने की सेंट्रल जेल से रिहा कर दिया गया है तुनिशा शर्मा के आत्मत्या मामले में गिरिफतार शिजान खान के जेल से बाहर आने की जो तस्वीर सामने आई है वो बेहत भावुक दिख रही है मा और बहन उन्हें जेल लेने के लिए पहुँची थी इस दोरान दोनों ने गली लगा कर फूट फूट कर रोया सिजान खान लगभग 70 दिन बाद जेल से बाहर आये है आपको बता दे कि 21 साल की टीवी एक्टरस तुनिशा शर्मा ने अपने शो अली बाबा के जट पर 24 दिसंबर 2022 को फासी लगा कर जान दे ली थी उनके सुसाइड का आरोप उनके एक्स बॉइफरेंड और कोस्टार सिजान खान पर लगा था सिजान के खिलाफ एक्टरस की माने शिकायत तरज कराई थी और फिरू ने 25 दिसंबर को गिरफतार किया गया था लंबे वक्त के बाद आखिरकार उन्हें जमानत मिली और अब वह जेल से बाहर आ गये है आज यानि 5 मार्श को ठाने की सेंटरल जेल से सिजान खान को रिहा किया गया जिसके बाद बहने फलक नाज और सफक नाज और लेने पहुँची वहीं भाई को जेल से घर ले जाते हुए दोनों बहनों के चेहरे पर खुशी साफ दिख रही थी दोनों ने गली लगा कर भाई का सौधत किया इस दौरान द्रिश्च भाबुक वाला था शिजान खान पिशले 70 दियों से जेल में बन थे बीटे दिने ही उनकी जमानत वसई कोट में सुविटार की थी